तो यार आजना मेरे पास cricket की चार update हैं लेकिन सबसे पहले मैं Nathan Lion को congratulate करना चाहता हूं जिसने test cricket में 30,000 balls बिना no ball डाले डाल दी हैं यार यह बहुती बड़ी achievement है तो congratulations Nathan Lion को तो चलो इस वीडियो को start करते हैं अब जो आज की पहली update है वो आजकल का बहुती जादा hot topic है श्रेयस एयर, श्रेयस एयर की injury update बहुत से लोग श्रेयस एयर की injury के बारे मां पूछ रहे हैं कि भाई कहां तक progress हुई है क्या वो मतलब second test खेलेगा तो इसका answer है maybe, maybe not मतलब 80-20% है chance में यह कहूँगा, वो progress क्या हुई है, rehab उन्होंने खतम कर दिया outdoor training करनी उन्होंने start कर दिया और sources के according वो इस हफते से nets में practice भी करना start कर देने वाले लेकिन उनका second test में participation है वो इस चीज़ पे depend करता है कि वो fitness test pass कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं, इसलिए मैंने 80-20% का percentage दिया आपको की 80% chance खेलने के हैं, 20% chance नहीं खेलने के लिए तो देखते हैं मतलब क्या होता है, लेकिन बात ही है कि आप इसे positive ही ले सकते हो रंज बनाये थे, तो ऑस्ट्रिया वाले यार मतलब एक left-hander ढूड रहे हैं, इसलिए उन्होंने मैथ्यू कुनेमन को जो की मतलब या left-arm spinner है, उसे ऑस्ट्रिया से बुला लिया है और इनका एक Michael Swipson करके player था, उसे वापस ऑस्ट्रिया में भेज दिया है, क्योंकि उसका बच्चा होने आलता शायद, लेकिन मैं तो बोलूगा कि ये excuse ही है मैथ्यू कुनेमन को इसलिए बुलाया जा रहा है, क्योंकि इंडिया के left-handers ने जो मतलब भौकाल मचाया था ना, उससे वो भी definitely एक left-hander चाहते है और मैं कहना चाहूँगा ये इंडिया के right-hand batters के लिए एक खतरी की घंटी टाइप की है right-hand batters तो छोड़ो विराट कुली के लिए especially यूँ बताऊं क्योंकि मैथ्यू कुनेमन एक तो या debutant है और right-hand batsman obviously लेकिन मैं कहना चाहूँगा यार ऑस्टिलिया ने पहले वाले टेस्ट मैच मेंना क्या किया बाइगोड यार के पास ना पहले टेस्ट के लिए कोई भी strategy नहीं थी बता है ये लोग खाली pitch के मतलब बरोसे थे कि बही pitch spin कर रहा है इनके मन में मतलब हम लोगों ने डर बैठा दिया था तो इन लोगों ने अपने main players भी नहीं खिला है जैसे Travis Head नहीं खिला अश्टन एगर को नहीं खिला है इन लोगों ने तो बहुत जादा गल्दियां होई है मैं तो कहूंगा उस्टेलिया वालो से बही अपनी मतलब जो full potential वाली टीम है उसको खिला हो irrespective of the page अब जो आज की तीसरी update है ना वो है KL Rahul के बारे में जिनको Venkates Prasad ने बहुत ही जादा criticize किया है मतलब उन्होंने यह कहे कि KL Rahul जैसा player अगर टीम में खेल ला है मतलब ऐसा player जिसने 46 match खेल लेगे हैं और वहां पर को उसका average सिर्फ 34 का है और ऐसी player को अगर इतने time तब backing दी मिल ली है वो उसको favoritism के दम पे मिल ली है तो यार मतलब बहुत ही बड़े allegations लगा है Venkates Prasad ने और मतलब मैं यह कहूंगा कि जो आप लोग कहना चाहते हो ना वो सब Venkates Prasad ने कह दिया है वत है तनाई नहीं उन्होंने तो यह भी कह दिया कि situation को और जादा गंदा बनाने और उन्होंने तो यह भी कह दिया कि कोई भी एक्स क्रिकेटर ना इसके बार में क्यू कुछ नहीं बोलता है क्यूंकि उन्हें चीए IPL का पैसा और अगर यह लोग मतलब क्रेटिसाइज कर देते हैं किसी बड़े प्लियर को तो IPL की फ्रेंचाइज नाराज हो जाएगी त मतलब एक इग्जामपल है हर्शा भोगले तो मतलब उनका यह सब कहना है उन्होंने मतलब अपनी बात रग दी थी लेकिन इसपे फिर सनी गाउस कर भी कूद गे उनके अकॉर्डिंग के लाउल ने पिछली एक-दो साल में बहुत अच्छा परफोर्फोर्मेंस किया है तो करके तो जिसका आंसर मुझे सबसे अच्छा लगेगा मैंने कहा था कि मैं उसे वीडियो में फीचर करूंगा तो मैं अभी लास्ट में दिखाऊंगा ठीक है लेकिन एलन बॉडर जिनके नाम पर मतलब बॉडर गाउस का ट्रोफी भी है उन्होंने स्टीव स्मित को क्रेट कि भाई तुम कर क्या रहे हो और तू मतलब ऐसे थमसब दिखा रहे है तो मतलब क्या है यह मतलब उस्टिलिया टीम इतनी नीचे गिर गई है तो बहुत जादा मतलब उन्होंने क्रेटिसाइस किया है अब मैं बात करता हूं उस आंसर के बारे में जो मुझे सबसे जादा पसंद आया वो था धनश्री पांडा का जिन्होंने मतलब यार आंसर दिया था क्या आपके टूथपेस में नमक है क्यार मतलब यह मुझे पसंद आया आप लोग नीचे कॉमेंट करके बताना क्या आपको भी यह पसंद है तो आज की वीडियो पस इतनी है होप आपको पसं पसंद आयूग